Brought to you by Tecno Camon 30 series.
बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष, पता नहीं, मगर अगर इस यहां तक Congress सोच रही है तो उनका मानना है कि हम 15 सीटों तक सोच रहे हैं। लेकिन अगर हम एजेंसियों के माने, जो एजेंसियां फिलहाल सर्वे कर रही हैं या फिर एक तारीख को जो वो आकलन अपना दिखाने जा रही हैं, वो ज्यादा से ज्यादा 4 सीटें दे रही हैं। तो हमें लग रहा है कि हम जो फीडबैक ले रहे हैं, हमारे जो रिपोर्टर फीडबैक दे रहे हैं, उसमें Congress को कम से कम 7 से 8 सीटें मिल रही हैं और जो एजेंसियां फीडबैक ले रही है उसमें मुश्किल से मुश्किल 3 से 4 सीटें मिल रही है। तो ये गैप हो कहां रहा है, इस गैप की वजह क्या है, ये समझ में नहीं आ रहा है। क्या कोई साइलेंट वोटर है? क्या इस साइलेंट वोटर की वजह से ये गैप दिखाई दे रहा है, या फिर लोगों का एक परसेप्शन बन गया है कि नहीं बीजेपी के वोट हैं और बीजेपी के लोग चुपचाप वोट देकर आए हैं, इसकी वजह से बीजेपी जीतेगी। और हमारे पास जो फीडबैक है उसके अनुसार Congress को पड़ा हुआ वोट साफ-साफ दिखाई दे रहा है, इसे इसलिए हमें लग रहा है कि ये सीटें Congress जीत रही है। पता नहीं, मगर इतना ज्यादा कंफ्यूजन है कि मुझे लग रहा है कि पहली बार इतने दिनों से मैं चुनाव देख रहा हूं, पहली बार इतना ज्यादा कंफ्यूजन है। 2 June की रोटी भी नेता ठीक से नहीं खा पा रहे हैं कि 4 June को पता नहीं क्या होगा। अगर आप भक्त और चमचे नहीं हैं तो कंफ्यूजन बड़ा है, और इस कंफ्यूजन में जहां बैठ जाइए वहां चर्चा यही है कितनी सीटें आ रही है। देखिए, आम जनता में तो ये धारणा है कि 7 से 8 सीटें Congress की आएगी। अब बीजेपी ऐसा मान रही है कि 3 से 4 सीटें आएगी, मगर 25 की 25 सीटें नहीं आएगी। बीजेपी नहीं मान रही है, नीचे के कार्यकर्ता मान रहे हैं। बीजेपी के नेता तो अब भी मान रहे हैं 1 या 2 सीटें कम हो सकती है हमारी, क्योंकि कल एक बीजेपी के नेता से हम मिले थे, बोले कि दौसा सीट हम जीत रहे हैं और बस्ती से तो 25,000 की लीड है हमारी, केवल सिकराय हमारी बड़ी लीड होगी, थाना गाजी में हम 1-2 हजार से आगे रहेंगे। मतलब ये समीकरण बताने के लिए मैं बता रहा हूं कि समीकरण ऐसे बताने लगते हैं कि आप वहां से कन्विंस होकर ही लौटिएगा। अब हमारा तो काम ही है, दिन भर हम किसी न किसी के संपर्क में आ जाते हैं, फिर वो हमें समझा देता है। लेकिन ये कंफ्यूजन बड़ा है और बीजेपी ने कल अपने सभी मंत्रियों को, विधायकों को एक बुलाया है, एक सीपी जोशी ने एक बैठक बुलाई है और जयपुर में दो दिनों तक बैठक चलेगी, जिसमें ये आकलन अपना बताएंगे कि कहाँ कहाँ मजबूत रहे हैं, कहाँ कहाँ जीत रहे हैं, कहाँ कहाँ हार रहे हैं। इस आकलन को दिल्ली भेजा जाएगा। ये इतने दिनों में लिया गया फीडबैक है, क्योंकि चुनाव में ताज़ा ताज़ा जो फीडबैक आता है वो भावनाओं के आधार पे आता है और धीरे धीरे छनने के बाद सच्चाई सामने आती है। तो उस सच्चाई का फीडबैक जो है ये नेता, मंत्री, विधायक ले लिए होंगे, जो अब कल बीजेपी के मीटिंग में रखेंगे, उसके बाद वो दिल्ली भेजा जाएगा। हालांकि कहा जा रहा है कि देखिए अमित शाह के पास सारा फीडबैक है, अगर इतना फीडबैक नहीं होता तो ऐरे गहरे नत्थू खैरे कोई भी हो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इंटरव्यू ले रहा है। हर किसी के दिन जो है फिरे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं कोई दिक्कत तो है, इसीलिए इस तरह के हालात हैं। मगर फिर भी एक फीडबैक का कार्यक्रम चलेगा और ये Congress में भी गोविंद सिंह डोटासरा जो है वो कर रहे हैं संपर्क कि किस तरह से काउंटिंग के दिन क्या-क्या करना है, क्योंकि तैयारियां वहां भी चल रही है। अब जो होना सो होगा, लेकिन कंफ्यूजन बड़ा है। करवटें बदल बदल के जो है प्रत्याशी भी रातें गुजार रहे हैं। भले ही समझाने वाला समझा जाए कि हुजूर आप जीत रहे हैं, लेकिन चेहरे पर, चेहरे पर जो भाव आना चाहिए, रंगत उड़ी उड़ी सी दिखाई दे रही है। संशय जा ही नहीं रहा है, चाहे कार्यकर्ता कितना भी समझा दे कि नेताजी हम जीत रहे हैं, नेताजी का मन भारी ही रह रहा है कि ऐसा चुनाव ही है। हर तरफ कंफ्यूजन है और इसी कंफ्यूजन में कल शाम को चुनाव प्रचार खत्म भी हो जाएगा। अब दो तीन दिनों की बात है, 1 June को बड़ा वाला कंफ्यूजन आएगा जिसमें सारे पॉलिटिकल पंडित जो हैं वो लेके बैठेंगे। अब जिसका सही निकले, जिसका सही के नजदीक निकले, और उसके बारे में लोग कुछ दिन तक चर्चा करेंगे, मगर 4 June वाला ज्यादा सही निकलेगा। इसके अलावा भी Rajasthan में कई तरह की सियासत हो रही है। अब सियासत बीजेपी में बहुत ज्यादा नहीं होने जा रही है। बीजेपी में जो होगी वो 4 June के बाद होगी, और 4 June के बाद तभी होगी जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कमजोर होंगे। कमजोर होंगे तो बहुत बड़ी वाली सियासत होगी कि चूल्हे हिला देने वाली। अगर मजबूत हुए तो फिर टाए टाए फिस है, कुछ होने वाला नहीं है। मगर Congress में देखिए कुछ लोग लगातार ये खबरें चल रहे, चलवा रहे हैं कि गोविंद सिंह डोटासरा प्रदेश अध्यक्ष के पद से बदले जा सकते हैं। इसमें रत्ती भर सच्चाई नहीं है, क्यों बदले जा सकते हैं? पहली बार इतने दिनों बाद तो कोई प्रदेश अध्यक्ष अपनी अगुवाई में इतने अच्छे रिजल्ट आया नहीं है, मगर चर्चा तो हो रही है, क्या पता आ ही जाए, तो क्यों बदले जा सकते हैं। और सचिन पायलट का कहीं नाम आ नहीं रहा है, तो फिर सचिन पायलट का नाम आ कहां से रहा है? कोई है जो गोविंद सिंह डोटासरा को हटाना चाहता है और किसी को लाना चाहता है, किसको लाना चाहता है ये खबर भी, या फिर खुद आना चाहता है ये खबर भी थोड़े दिन बाद सामने आ जाएगी, क्योंकि अब, अब पर्दा उठने लगा है। जो दिखता नहीं है वो होने लगा है, जो होता नहीं है वो दिखने लगा है। अब गोविंद सिंह डोटासरा भी मंझे हुए राजनेता की तरह रात गई बात गई। लोगों ने पूछा कि नकारा, निकम्मा, नालायक, गोविंद सिंह डोटासरा ने वही सचिन पायलट वाली डायलॉग दोहरा दी, रात गई बात गई। इससे अच्छा कोई जवाब हो नहीं सकता था। क्यों फालतू का बीजेपी पर हमला बोलना है और हमला बोलने लगे या फिर कंट्रोवर्सी में पड़े। मगर इस बीच आपको पता है अशोक गहलोत भजनलाल शर्मा की तारीफ क्यों कर रहे हैं? कहा जा रहा है कि ये मदन दिलावर जो बोले हैं कि गोविंद सिंह डोटासरा और अशोक गहलोत की गिरफ्तारी हो सकती है, ये गोविंद सिंह डोटासरा की हो ना हो, अशोक गहलोत पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। और ये किसी और मामले में नहीं है, ये तेलंगाना के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव और अशोक गहलोत के मामले एक जैसे हैं टेलीफोन टेपिंग की, और टेलीफोन टेपिंग के मामले में इन दोनों पर गिरफ्तारी की तलवार लटकी हुई है। लोकेश शर्मा की भूमिका इसमें महत्वपूर्ण होने जा रही है। राजनीतिक टेलीफोन टेपिंग करवाए हैं और टेलीफोन टेपिंग भी ऐसे कि फिक्सिंग है उसमें, जिनकी बातें टेलीफोन टेपिंग करवाई गई है वो फिक्स करके करवाई गई है, कोई अन्यास नहीं किया गया है। और ये सारे मामले शायद खुलने वाले हैं और इसकी वजह से चाहते हैं अशोक गहलोत कि भजन लाल शर्मा इस जांच को धीमी कर दें और इसीलिए कह रहे हैं कि वो सीधे आदमी हैं, उनको हटाया जा सकता है, आ, उनको सलाहकार अच्छे रख लेने चाहिए, इतने मृदुल हो गए हैं। कहा जा रहा है इसके पीछे वही है क्योंकि चंद्रशेखर राव तेलंगाना के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लौटते हैं तो सबसे पहले टेलीफोन टेपिंग के मामले में उन पर सिकंजा कसेगा। उसके बाद अगली बारी जो है वो अशोक गहलोत की है और इसके लिए निर्देश दे दिए गए हैं और जांच की प्रक्रिया तेज हो गई है। और इसी के तहत लोकेश शर्मा, इसी के तहत लोकेश शर्मा एक महत्वपूर्ण गवाह बनने वाले हैं। ये एक बड़ा घटनाक्रम होने जा रहा है और इस बारे में ओपन एंड शट केस है, क्योंकि कहा जा रहा है कि इस बारे में पूरा अध्ययन कानूनविदों से करा लिया गया है और ये गैर कानूनी और गलत धाराओं के तहत सारा काम किया गया है और ये गैर जमानती है और गंभीर अपराध इसमें बनता है, जिसकी वजह से साहब डरे हुए हैं।